YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
सरकार जहां बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के एक कार्यक्रम चला रही है, तो वहीं दूसरी तरफ बेटियों के साथ अत्याचार किया जा रहा है। ऐसा ही ताजा मामला झारखंड के गुमला जिले से सामने भी आया है, जहां तेरह वर्षीय बच्ची डाल्टनगंज में एक चिकित्सक डॉक्टर शशि शेखर सहाय के अस्पताल में काम करती थी, जहां डॉक्टर शशि शेखर सहाय की पत्नी नम्रता सहाय बच्चे की बेरहमी से पिटाई कर रही थी और पिटाई करती भी रही थी और इससे पहले भी कई मामले ऐसे सामने आए थे। पिटाई के मार से बच्ची वहां से भाग गई और बच्ची को एक गांव में ग्रामीणों ने देखा तो ग्रामीणों ने पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर बच्ची को बरामद किया है। बच्चे का कहना यह था कि डॉक्टर के द्वारा उसे बहुत प्रताड़ित किया जाता था और जान से मारने की धमकियां भी मिलती थी। सीडब्ल्यूसी ने बच्चे की देखभाल के लिए बाल निकेतन में उसे छोड़ दिया है, जहां पीड़िता ने सारी आपबीती सामाजिक कार्यकर्ताओं से कही है और वहीं बाल कल्याण समिति के अध्यक्ष ने सभी बिंदुओं पर जांच कर कड़ी कार्रवाई करने की बात भी कही। तो अपने आप में हैरानी वाला ये मामला है, क्योंकि एक तेरह वर्षीय लड़की को पहले तो एक घर में और एक क्लिनिक में काम के लिए लगाया जाता है, उसके बाद उसके साथ मारपीट भी की जाती है और अब जाकर जो है ये मामला सामने आया है।
हमारे गाँव की बच्चियों को दलाल द्वारा बहला फुसला कर दूसरे जगह काम के लिए बेचा जाता है और उन्हें मानसिक और शारीरिक प्रताड़ना की जाती है, जो सरासर गलत है। और इस कार्य के लिए इनके अपने माँ बाप को, बच्चों के माँ बाप को जागरूक होना चाहिए और उन्हें अपने बच्चों को पढ़ा, पढ़ाने के लिए उत्साहित करना चाहिए, ना कि काम करने के लिए बाहर भेजना चाहिए। फ़िलहाल की ही घटना है, हमारे गाँव की एक बच्ची को बाहर ले जाया गया था और उन्हें मानसिक और शारीरिक प्रताड़ना की जा रही थी, जो सरासर गलत हुआ उसके साथ।